हेलो प्यारे बच्चों बच्चों कैसे हैं आप सभी? I hope कि सभी अच्छे होंगे। बच्चों आज की इस वीडियो में हम क्लास थर्ड के सब्जेक्ट सोशल स्टडीज़ के वीक नंबर सेवन की वर्कशीट को सॉल्व करेंगे जो कि EDMC के द्वारा दी गई है। बच्चों आपकी इस वर्कशीट का टॉपिक है chapter seven Delhi for children. तो वीडियो को शुरू करने से पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहें। तो शुरू करते हैं। डियर चिल्ड्रन, प्यारे बच्चों, Delhi is a beautiful city. Delhi एक खूबसूरत शहर है। It has many places to visit. यहाँ पर घूमने के लिए कई स्थान हैं। Those are very famous, जो कि बहुत प्रसिद्ध हैं। The name of the places are given below. उन स्थानों के नाम नीचे दिए गए हैं। The famous places are in Delhi. Identify the name and picture. In famous स्थानों के नाम जो कि दिल्ली में हैं, ये फेमस स्थान जो कि दिल्ली में हैं, आपको इनके नाम और पिक्चर को पहचानना है। Put right mark if found right, यदि सही है तो सही का निशान लगाएंगे। लगाओ एंड if found wrong, और यदि गलत है put cross mark in the box given below, तो उस पर गलत का निशान लगाओ। तो बच्चों फर्स्ट पिक्चर में क्या है? राष्ट्रीय प्राणी उद्यान, नीचे लिखा है इंडिया गेट, तो बच्चों ये गलत है। सेकंड पिक्चर में है राष्ट्रीय रेल संग्रहालय, नीचे लिखा है the zoo चिड़ियाघर, तो बच्चों ये भी गलत है। नेक्स्ट है राष्ट्रीय बाल भवन, तो बच्चों ये सही है। नेक्स्ट पिक्चर में है डॉल्स म्यूजियम, तो बच्चों ये भी सही है। इस पिक्चर में है बच्चों चिल्ड्रन पार्क, तो ये भी सही है। ये बच्चों इंडिया गेट है, लेकिन क्या लिखा है? रेल म्यूजियम, तो बच्चों ये गलत है। Now question two, hearing the name of zoo, चिड़ियाघर का नाम सुनते ही you might recall names of some animals and birds, तो आपको कुछ चिड़िया यानी कि पक्षी और एनिमल्स के नाम याद आते होंगे। Write the names of few animals, तो आपको कुछ एनिमल्स के नाम लिखने हैं, एंड बर्ड्स और पक्षियों के, which can be seen in the zoo, जिन्हें हम चिड़ियाघर में देख सकते हैं। Answer is lion, bear, monkey, sparrow, nightingale, parrot. Question three is various activities for children are available in Bal Bhavan like. Bal Bhavan में बच्चों के लिए बहुत सारी एक्टिविटीज़ होती हैं, जैसे कि painting, music, acting, making clay toy, मिट्टी के toy banana. Which of the above activities would you like to do, ऊपर दी गई एक्टिविटीज़ में से आप कौन सी एक्टिविटी करना पसंद करोगे? Write four sentences about that activity, उस एक्टिविटी के बारे में आपको फोर सेंटेंस लिखने हैं। I like painting, मुझे पेंटिंग करना अच्छा लगता है, तो बच्चों आपको जो भी पसंद है आप वो लिख सकते हैं यहाँ पर। I feel peace of mind to draw the painting, painting बनाकर मुझे मेरे मन को शांति मिलती है। I like to make painting of animals and flowers, मुझे एनिमल्स और फ्लावर्स की पेंटिंग बनाना अच्छा लगता है। I like to paint with water colours, मुझे पानी के रंगों से पेंट करना अच्छा लगता है। We can express our thoughts through pictures, हम अपने विचारों को पिक्चर के द्वारा, पिक्चर के माध्यम से एक्सप्रेस कर सकते हैं।
Now question 4, fill in the blanks with the help of word given below. नीचे दिए गए वर्ड्स की हेल्प से ब्लैंक्स को फिल करना है। Words are Bal Bhavan, children park, rail museum, the zoo, doll museum. First is we can see dolls of different countries at. अलग अलग देशों की डॉल्स को कहाँ पर देख सकते हैं? डॉल्स म्यूजियम में। Children can learn playing music, drawing at. बच्चे म्यूजिक बजाना, ड्राइंग करना कहाँ से सीख सकते हैं? बाल भवन से। We can see different birds and animals in. हम अलग अलग प्रकार के बर्ड्स और एनिमल्स को कहाँ पर देखते हैं? द जू, चिड़ियाघर में। Children can swing on swings at. बच्चे झूला पर कहाँ पर झूल सकते हैं? चिल्ड्रन पार्क में। Children can see rail engine and compartment at. बच्चे रेल का इंजन और रेल के डब्बों को कहाँ पर देख सकते हैं? रेल म्यूजियम में। Now activity, make a drawing of your favourite flower और बर्ड और डॉल एंड कलर इट। बच्चों आप अपनी फेवरेट बर्ड या फिर डॉल या फिर फ्लावर की यहाँ पर पिक्चर को ड्रॉ करेंगे और उसमें सुंदर से कलर फिल करेंगे। Students, if you like this video, please like and share, and if you are new on this channel, please subscribe the channel. Thank you.